दोस्तों व्हाट्सएप पर अगर आपको कॉल आता है और वो डिस्प्ले पर शो नहीं होता है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, ये आज हम इस video में जानने वाले हैं। तो इस प्रॉब्लम को आपको ठीक करने के लिए सबसे पहले करना क्या होगा, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है और अपने मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद आपको हल्का सा नीचे स्क्रॉल करने के बाद ऐप फीचर को ढूंढना है। ऐप्स फीचर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मैनेज ऐप्स पर टच करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है व्हाट्सएप। तो हम यहाँ पर व्हाट्सएप सर्च कर लेते हैं। जैसे ही हमने यहाँ पर व्हाट्सएप सर्च किया तो यहाँ पर व्हाट्सएप ऐप आ चुका है। अब आपको सिंपल यहाँ पर टच कर लेना है और अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर एक फीचर दिखाई देगा स्टोरेज। आपको सिंपल यहाँ पर स्टोरेज पर टच करने के बाद नीचे यहाँ पर आपको एक फीचर दिखाई देगा क्लियर डाटा। आपको यहाँ पर टच करना है और यहाँ पर क्लियर कैच पर टच करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ओके पर टच करना है। अब आपको यहाँ से बैक आ जाना है और अब आपको यहाँ पर नीचे हल्का सा स्क्रॉल करने के बाद ऐप परमिशन पर टच करना है। ऐप परमिशन पर टच करने के बाद आपको यहाँ पर देखना है आपने कौन कौन सी इंपॉर्टेंट परमिशन व्हाट्सएप को नहीं दी है। आप यहाँ पर अलाउ के नीचे ये जो तीन परमिशन देखते हैं, ये परमिशन हमने व्हाट्सएप को अलाउ कर रखी है, लेकिन यहाँ पर डी नाइन के नीचे जो परमिशन आ रही है ये परमिशन हमने व्हाट्सएप को अलाउ नहीं की है। अब आपको इन सभी परमिशन को व्हाट्सएप पर अलाउ करना है। तो मैं यहाँ पर इन सभी परमिशन को एक एक करके अलाउ कर देता हूँ और यहाँ पर अब हम माइक्रोफोन की परमिशन भी अलाउ कर देते हैं और नीचे अब दो परमिशन बची है, फोन और एसएमएस। इन परमिशन को भी हम यहाँ पर व्हाट्सएप पर अलाउ कर देते हैं। अब यहाँ पर आखिरी परमिशन है जो एसएमएस की परमिशन है, ये परमिशन भी हमने यहाँ पर इसे अलाउ कर दी है। अब हमने यहाँ पर व्हाट्सएप को सारी परमिशन अलाउ कर दी है। अब आपको यहाँ से बैक आना है और नीचे की तरफ अब आप यहाँ पर देख सकते हैं अदर परमिशन के नाम से एक फीचर है और यहाँ पर अलाउ टू परमिशन लिखा हुआ आ रहा है। अब हम यहाँ पर टच करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सौ ऑन लॉक की परमिशन हमने इसे अलाउ नहीं की है और display popup window while running in the background की परमिशन भी हमने इसे नहीं दी है। तो हम यहाँ पर टच करते हैं और यहाँ पर इसे अलाउ कर देते हैं। अब दूसरी परमिशन को अलाउ करने के लिए भी हम यहाँ पर टच करते हैं और यहाँ पर ऑलवेज अलाउ पर टच कर देते हैं। अब यहाँ पर आपको बैक कर लेना है और अब आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन पर टच करना है। नोटिफिकेशन पर टच करने के बाद आपको यहाँ पर देखना है आपने नोटिफिकेशन को बंद तो नहीं कर दिया है। तो यहाँ से अगर इस तरह दिखा रहा है तो आपकी नोटिफिकेशन बंद है। आपको यहाँ पर एक बार टच करने के बाद अपनी व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है। अब यहाँ पर हमारी जो व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन है वो ऑन हो चुकी है। अब आपको यहाँ से बैक कर लेना है और अब आपको अपने मोबाइल के होम पेज में आने के बाद व्हाट्सएप को ओपन करना है। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद आपको थ्री डॉट पर टच करने के बाद यहाँ पर सेटिंग पर टच करना है और सेटिंग पर टच करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे एक फीचर दिखाई देगा नोटिफिकेशन। आपको सिंपल यहाँ पर नोटिफिकेशन पर टच करने के बाद ऊपर थ्री डॉट पर टच करने के बाद यहाँ पर रेस्ट नोटिफिकेशन पर टच करना है। अब यहाँ पर आपको रेस्ट पर दोबारा टच करना है और आपकी जो व्हाट्सएप नोटिफिकेशन सेटिंग है वो भी रेस्ट हो जाएगी। अब आपके पास जो भी कॉल आएगा तो वो आपकी डिस्प्ले पर शो हो जाएगा। ये जो आपकी प्रॉब्लम थी वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। उम्मीद है आपको हमारा यह video पसंद आया है। अगर आपको हमारा यह video पसंद आया है तो video को लाइक जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल technical dilshad को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के आइकन को दबा दीजिए। हमारी यह video देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।